यार वो फंड आया है उसमें एंट्री कर लेता हूं, अरे यार एनएफओ आने वाला उसमें एंट्री कर लेता हूं, या मैं सोच रहा हूं यार वो स्मॉल कैप बहुत अच्छा रिटर्न दिया उसमें एंट्री कर लेता हूं। यार कितने फंड लें, एक पोर्टफोलियो में कितने फंड होना चाहिए? मुझे लगता है ये सबसे ज्यादा पूछने वाला प्रश्न है और इसी में सबसे ज्यादा लोगों का डाउट होता है और सबसे ज्यादा लोग गलतियां ऐसी करते हैं। स्वागत करता हूं आज के वीडियो में। आज के वीडियो में हम आपकी बात करने वाला हूं। जी हां, आपकी बात होगी। छोटा इन्वेस्टर हो, बड़ा इन्वेस्टर हो, शुरुआत कर रहे हो पांच हजार से, दस हजार से, पंद्रह हजार से, बीस हजार से आपकी बात होने वाली, क्योंकि सबसे पहले आप जो गलती करते हो ना, बहुत सारे फंड्स लेके, उसके बारे में बात करने वाले हैं, एग्जाम्पल के साथ बात करेंगे और वीडियो के लास्ट में आपके क्वेश्चन पे जाएंगे, देखते हैं किसका क्वेश्चन आज पिक हुआ है। सो, कितने Mutual Funds होने चाहिए पोर्टफोलियो में? सबसे बड़ी गलती यही होती है लोगों की, और सबसे बड़ी गलती के साथ साथ लोगों का सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि लोग गलती आखिर करते क्यों हैं। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर यह है कि भाई साहब हमसे गलती हो रही है, हम तो चाहते नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आपका गोल सही नहीं है। अगर आपका गोल क्लियर है ना कि यार मुझे ना दस साल बाद ही मुझे घर बनाना है, एक करोड़ का, दो करोड़ का, पांच करोड़ का घर मुझे दस साल बाद बनाना है, तो आपने गोल ले लिया है, बहुत बढ़िया। इसीलिए मैं हमेशा बात करता हूं कि गोल बेस्ड आपका ना ओरिएंटेशन होना चाहिए। पहली बात, गोल नहीं बनाओगे दिक्कत हो जाए, क्योंकि गोल नहीं रहेगा ना तो आप छोटी मोटी गिरावट में, करेक्शन में पैसे मार्केट से निकाल लोगे। गोल बहुत इंपॉर्टेंट है my dear friend. जितने लोग मुझे सुन रहे हो, आज से कॉपी में गोल बनाना चालू कर दो कि मेरा गोल है पांच साल बाद, दो साल बाद कार लेना, पांच साल बाद जो भी लेना, जो भी आपकी ख्वाहिशें हैं, बच्चे का एजुकेशन है, क्योंकि बच्चे भी अगर अठारह बीस साल का है तो गोल होना चाहिए। गोल सबसे इंपॉर्टेंट है। जब आप लोग पोर्टफोलियो मुझे भेजते हो, बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग मेंशन करते हो कि मेरा गोल क्या है, पहली बात। दूसरी बात होती है जब आपको नॉलेज नहीं रहता, ये बहुत प्रॉब्लम होती है लोगों की सुन के। जैसे अभी मैं कंफ्यूज हो रहा था कि मैं क्या लूं, लोगों की सुन के लोग एनएफओ में पैसा लगातार लगा रहे हैं, करते करते पोर्टफोलियो दो शुरू करते हैं, पूरा बंडल बन जाता है पोर्टफोलियो का, जो कोई मतलब नहीं रहता। मैं आपको बताऊं तो नॉलेज होना बहुत जरूरी है, इसलिए पोर्टफोलियो डिजाइनिंग के लिए संपर्क कर सकते हैं। बहुत ही बेसिक कंसल्टेंसी है, मोर देन टू थाउजेंड लोग लगभग पहुंचने वाले हैं अभी, तो आप लोग कर सकते हो, जुड़ सकते हो इस परिवार से। और तीसरा है सर लालच। लालच कैसा? अरे भाई नया एनएफओ आ रहा है, बहुत रिटर्न बना के देगा, सौ परसेंट का रिटर्न दिया है लास्ट ईयर में, अच्छी कंपनी लॉन्च कर रही है, चलो कर लेते हैं। करना बुरी बात नहीं है, इंपॉर्टेंट है कि आपके पास ऑलरेडी कितने फंड्स हैं। समझ में आ गया? तो सर ये लालच भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, इसीलिए हमेशा ही सोच के करो, एडवाइजर से पूछ के करो। आपको जो लगता है कि फाइनेंशियल एडवाइजर आपकी नजर में अच्छा है, रिटर्न बन रहे हैं भाई उसके एडवाइस से, उससे जरूर संपर्क करके करो। सो ये कारण है, और कारण इसीलिए मैं बोलता हूं कि हमेशा पोर्टफोलियो अगर आपको करना है प्रॉपर डाइवर्सी, एक वर्ड होता है डाइवर्सिफाइड, बड़ा अंग्रेजी वर्ड है लेकिन कोई बहुत लोगों को समझ में नहीं आता। डाइवर्सिफाइड मतलब सर हमें ना सारे प्रकार, एक आपने सुना होगा ना बैलेंस डाइट, जो हम लोग बचपन में पढ़ते थे बैलेंस डाइट। इसीलिए जब आप पोर्टफोलियो बनवाते हो आपको ना पोर्टफोलियो में बैलेंस डाइवर्सिफाइड होना चाहिए, proper small cap, mid cap, large cap अगर जरूरत हो तो flexi cap, multi cap, index fund, momentum index fund, ये सारे होना बहुत जरूरी है। लेकिन इंपॉर्टेंट है गोल पे और इंपॉर्टेंट है आप कितने से निवेश कर रहे हो, 2000 से कर रहे हो तो क्या उसके लिए जरूरी है, बात करेंगे, सब कुछ बात करेंगे, सारा आपका डाउट क्लियर करूंगा आज के वीडियो में। सो इंपॉर्टेंट ये है कि जब भी आपका डाइवर्सिफिकेशन जरूरी है, क्योंकि जब मार्केट बहुत हाई होता है, आपने सुना होगा मार्केट हाई होता है, लोग वहां डरने लगते हैं, तो अगर आपने ऐसे फंड सेलेक्ट किए हैं तो वो फंड मैनेजर क्या करते हैं, आपके जो स्टॉक्स है, क्योंकि म्यूचुअल फंड के अंदर स्टॉक्स होता है, आपको पता है म्यूचुअल फंड के अंदर तो शेयर होता है, तो जब भी मार्केट हाई होता है ऐसे में म्यूचुअल फंड मैनेजर आपके पैसे को लार्ज कैप स्टॉक्स में डाल देते हैं ताकि बहुत ज्यादा गिरावट ना हो, करेक्ट। अब जब भी मार्केट बहुत ज्यादा डाउन होता है, आपके जो स्टॉक्स हैं उसको स्मॉल मिड कैप में डाल दिए जाते हैं। ये भाई इंटरनल होता है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये तब सब सक्सेस होगा जब आप प्रॉपर तरीके से वेल डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाओगे। चलो एग्जांपल के साथ समझते हैं, बिल्कुल एग्जांपल लूंगा, सैंपल रहेगा पोर्टफोलियो का, इसको इंप्लीमेंट मत करना बिना सोचे समझे। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, हम बात करेंगे कि सर ये सब ये जो अलग-अलग गोल है ना, अलग-अलग गोल में अलग-अलग म्यूचुअल फंड चाहिए। अगर आप 1 से 2 साल का गोल रख रहे हो सर, यहां आपका डाइवर्सिफिकेशन अलग होगा। अगर आपका गोल 2 से 5 साल का है, यहां अलग म्यूचुअल फंड अलग इंपॉर्टेंट रहेगा, अलग रेशियो। अगर 5 से 7 साल के लिए कर रहे हो, यहां आपके अलग म्यूचुअल फंड। इसलिए मैं लोगों से पूछता हूं आपके गोल कितने हैं। आप लोग जो भेजते हो ना पोर्टफोलियो, कुछ लोग ऐसे ही भेज देते हैं सर बस बना दो। अरे इंपॉर्टेंट है गोल, आप मुझे बनाओगे 5 साल बाद, उसके हिसाब से अलग म्यूचुअल फंड लगेंगे, 2 साल अलग म्यूचुअल फंड लगेंगे, तो गोल इंपॉर्टेंट है। और साथ तो हो सकता है कुछ लोग का गोल 1 से 2 साल का होगा, 2 से 5 होगा, 5 से 7 साल का होगा और ग्रेटर देन 8 इयर्स होगा। हम सबकी बात करने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना, पूरा देखना। चलो एग्जाम्पल से समझते हैं। बिल्कुल ये सैंपल पोर्टफोलियो है, इसको इंप्लीमेंट मत करना बिना सोचे समझे। सो 5000 अगर आपका गोल 1 से 2 साल का है, केवल 1 से 2 तक इन्वेस्ट करना, तो सबसे पहले मैं यही कहूंगा कि अगर 1 से 2 साल का है ना सर, म्यूचुअल फंड में मत आओ। सच बता रहा हूं, मैं अपने दिल से बोलूंगा, 1 से 2 साल का है मत आओ। लेकिन तो भी थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो कुछ इंपॉर्टेंट फंड्स देखो, फंड कैसे बदलते हैं बड़ा ध्यान समझना। मैंने केवल 1 से 2 साल के लिए फंड मैंने सैंपल बनाया है। क्वांट लार्ज कैप फंड में मैंने 2000 डाला, Motilal Oswal mid and large cap में मैंने 2000 डाला, एसबीआई ब्लू चिप में मैंने 1000 डाला। यहां आप इंडेक्स फंड भी ले सकते हो 1000 की जगह में। तो आपने देख, आप चेक करते रहना वीडियो में कि मेरे फंड्स कैसे बदलते हैं जब समय अलग होता है। तो ये हमने चेक किया। अब आप देखो यहां तो नेक्स्ट स्लाइड में हम चेक करते हैं कि जब आप प्लानिंग दो से पांच साल के लिए करते हो, देखना मेरे फंड बदलने वाले हैं यहां, दो से पांच साल के लिए करेंगे तो मैं एक स्मॉल कैप ले रहा हूं, आपने देखा, एक मैं मिड कैप ले रहा हूं, दूसरा भी मैं फ्लेक्सी कैप ले रहा हूं, दूसरा मिड कैप, तीसरा फ्लेक्सी कैप ले रहा हूं। मैंने एक दो हजार मिड कैप में डाला, हजार फ्लेक्सी में डाला, हजार। All these are sample portfolio, इसको इंप्लीमेंट मत करना बिना सोचे समझे। तो ये हो गया हमारा एचडीएफसी का जीएम फ्लेक्सी कैप फंड का हो गया। तो आपने देखा कि अगर मैं दो से पांच साल का टारगेट बना रहा हूं, अगर हमारा एसआईपी 5000 का है, क्योंकि अगर एसआईपी 10000 का होगा सर, यहां पोर्टफोलियो बदल जाएगा। इसीलिए पोर्टफोलियो में जब भी डाउट हो सर व्हाट्सएप नंबर है, आराम से पिंग कर सकते हो। बहुत ही बहुत ही मामूली कंसल्टेंसी है जो जोड़ी रखेगी आपको मुझसे साल भर के लिए, राइट। सो तो टेंशन नहीं लेना, बना सको तो बना लो, कोई दिक्कत नहीं, डाउट हो तो भेज सकते हो दो से पांच साल के लिए। अब देखो किस तरह जैसे जैसे समय बदलता है मेरे फंड्स कैसे अलग-अलग होंगे, आप चेक करना। ये हमने दो से पांच साल के लिए बनाया है। अब हमारा टारगेट रहेगा, हमारा टारगेट है अगर ऐसे म्यूचुअल फंड्स हमें लेना जो पांच से सात साल अगर हमारा प्लान है। देखो अगर हमारा पांच से सात साल का यहां प्लान चल रहा है, आपको ध्यान इस सेंटर पे देना है कि आप देखो यहां अगर हमारा पांच से सात साल का है तो मैंने एक स्मॉल कैप लिया, एक मिड कैप लिया। सर पांच से सात साल का है ना तो पीएसयू इंक्लूड कर सकते हो, डरने की बात नहीं है। पीएसयू उनके लिए भारीपन पड़ सकती है जिनको केवल एक से दो साल तक इन्वेस्ट करना है, तो पीएसयू यहां कर सकते हो। तो आपने देखा किस तरह फंड मेरे यहां चेंज हुए। अगर मेरा पांच से सात साल का टारगेट हुआ, स्मॉल कैप लिया, मिड कैप लिया, पीएसयू ले लिया, फ्लेक्सी भी ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब देखो अगर मेरा होराइजन, होराइजन मेरा अगर आठ साल से ऊपर है, आप देखो ध्यान से, अगर मेरे को, क्योंकि मैक्सिमम इन्वेस्टर ये होते हैं, अगर आप इनमें से ये हो तो सर कमेंट सेक्शन में मेंशन करना कि सर मेरा होराइजन मोर देन एट ईयर है। अगर आप एट ईयर वाले हो तो देखो मैंने किस तरह डिवाइड किया है फंड्स को, आपके सामने है। सबसे पहले मैं एक स्मॉल कैप ले रहा हूं, चलो बहुत बढ़िया। अरे एक स्मॉल, स्मॉल कैप और ले लिया, चलो बहुत बढ़िया। दो स्मॉल कैप ले लिया क्योंकि मेरा टारगेट आठ से दस साल से ऊपर का है, कोई दिक्कत नहीं। मुझे तो बीच में डरना भी नहीं है ना लोगों से भाग भाग के क्वेश्चन पूछना है कि भाई साहब मार्केट गिर गया मैं पैसे निकाल लूं क्या, ये पूछना भी नहीं है मुझे किसी से। समझ में आया ये चीज? तो ध्यान रखना, दो स्मॉल कैप हमने ले लिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं लग रही है। और हमने मिड कैप भी ले लिया, हमने सर सेक्टोरियल फंड में ले लिया, हम यहां फ्लेक्सी कैप फंड भी ले सकते हैं। मैंने ये पोर्टफोलियो सैंपल पोर्टफोलियो 5000 का बनाया है। अगर पोर्टफोलियो 10000 का होगा सर फंड बदलेंगे। आपको समझाना चाह रहा था कि ताकि बस समझ जाओ आप कि देखो मैं कहना क्या चाह रहा हूं, ये सारी चीजें हैं। मुझे लगता है कि ये चीज समझ के लोगों का डाउट बिल्कुल भी नहीं होगा, राइट। सो अब आपके क्वेश्चन पे चलते हैं। काफी लोगों का क्वेश्चन था। So question number one, please review my portfolio sir. Age तीस साल है, बहुत बढ़िया। देखो यहां प्रॉपर बताया है एज, इनकी थर्टी इयर्स एज है।
और थर्टी इयर्स की एज है इनका। और देखो टोटल उन्होंने दो करोड़ का प्लान कर रहे हैं, इनका दो करोड़ का प्लान है, बहुत ही सिंपल है। इसको मैं कहता हूं वेल प्लान्ड यार, ऐसे ही होना चाहिए। आपका प्लानिंग क्या है, आपने दो करोड़ का प्लान कर लिया है तीस साल में। अब देखो फंड्स इनके, मुझे बहुत शानदार इनका लगा और मुझे लगा मानिक राय जी का क्वेश्चन है, मानिक भाई बहुत बढ़िया पोर्टफोलियो, मैं इसी तरह आपका चाहता हूं। अगर ऐसा आपने बनाया है तो आपको दिक्कत लेने की कोई दिक्कत नहीं है। दो स्मॉल कैप पांच हजार का ले लिया, दो मिड कैप ले लिया पांच पांच हजार रुपए का, फ्लेक्सी कैप एक पांच हजार का लिया। देखो आपका होराइजन पंद्रह साल का है ना, मैं आपसे यही कहूंगा मानिक भाई, ये ब्लू चिप जो आपने लिया है ना, इसको आप तीन हजार का कर सकते हो, एक पीएसयू फंड ऐड कर सकते हो। कितना? एक पीएसयू फंड दो हजार का ऐड कर सकते हो। बाकी आपका पोर्टफोलियो बहुत बढ़िया है। और अगर आप थर्टी थाउजेंड करते हो, देयर इज अ चांसेस कि टू करोड़ एक्सपेक्टेड वैल्यू बन सकती है after fifteen years, depend upon market. ठीक है, ये चीज हो गया। अगली कहानी, अगला पोर्टफोलियो, बहुत सारे क्वेश्चन है। देखो सबसे पहले क्वेश्चन है भाई साहब संजय जी का, सर ऐसे ऑनलाइन ऐप फ्रॉड होंगे तो हम जिस बंदे के थ्रू करवाएंगे तो क्या पच्चीस साल बाद नहीं रहा तो प्रॉब्लम यहां भी होगी? इसीलिए मैं कहता हूं सर अपनी कहानी खुद लिखो। आप कोई भी प्लेटफॉर्म यूज करो, ये देखो सबसे पहले डायरेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, गूगल प्ले स्टोर पे है कि नहीं है, ऑथेंटिक है कि नहीं है, जिसका नाम लोग जानते हैं, मतलब सब लोग जानते हैं, उनको पता है, वो ऐसी एप्लीकेशन आप यूज करो और वहां से इन्वेस्टमेंट करो, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे ब्रोकर हाउस है जो अच्छी इन्वेस्टमेंट आप करवाते हैं। सर दो लाख का म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है दस साल के लिए, बता दीजिए, बहुत सारे फंड हैं। दो लाख को मैं डिवाइड करूंगा चार हिस्सों में, दो मिड कैप ले सकते हो, Motilal Oswal mid cap, HDFC mid cap, एक flexi cap, JM flexi cap fund ले सकते हो और एक मोमेंटम इंडेक्स फंड ले सकते हो। यूटीआई निफ्टी 200 मोमेंटम 30 इंडेक्स में बढ़िया है, टाटा का भी बहुत बढ़िया है, वो सब कर सकते हो। ठीक है, ये दो क्वेश्चन हमने कवर कर लिया। अगला क्वेश्चन लेते हैं सर, मेरा पोर्टफोलियो रिव्यू कर लीजिएगा। टोटल एसआईपी अठारह हजार के एसआईपी चल रही है। Nippon India small cap, Tata small, Motilal Oswal mid cap, Contra, Quant ELSS आपने टैक्स लिया तो बहुत अच्छी बात है। Parag Parikh flexi cap, Aditya Birla PSU fund आपके अच्छे हैं। लमसम मोतीलाल में किया है, क्वांट में किया है, एचडीएफसी मिड कैप में किया है। बारह हजार एसआईपी में ऐड करना चाहता हूं। बारह हजार करने के लिए आप चाहो तो यहां कुछ फ्लेक्सी कैप फंड और ऐड कर सकते हो, जीएम ऐड कर सकते हो, मिड कैप में कर सकते हो, एक ब्लू चिप फंड ले सकते हो, तो तीन तीन हजार के चार फंड ले सकते हो। इसमें अगर ऐड करना हो तो मोतीलाल ओसवाल में ऐड कर लो, ये एक ऑप्शन मैं बता रहा हूं। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप में ऐड कर लो, दो ऑप्शन है, यहां तो दो ऑप्शन ऐड कर सकते हो, बाकी आप mid cap, combination of mid cap and large cap में कर सकते हो, बेटर रहेगा। कोई डाउट होगा व्हाट्सएप पे पूछ लेना मुझे, ठीक है। तो कमल जी का क्वेश्चन था ये, संजय जी का मैंने ले लिया, आई थिंक ये लास्ट क्वेश्चन होगा। चलो देखते हैं। सर मेरी एज बत्तीस साल है, पंद्रह से अठारह साल के लिए मैं रिस्क लेना चाहता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं, बहुत बड़ी बात है। देखो अगर आपने ये बोला है कि 15 से 18 साल के लिए रिस्क लेना चाहता हूं तो सर मार्केट की गिरावट बिल्कुल रोना धोना मत करना प्लीज। आपने जब खुद बोल दिया कि मैं रिस्क लेना चाहता हूं, बिल्कुल नहीं घबराने का, भले मार्केट में कुछ सिचुएशन हो जाए। आपके फंड है पराग पारिख अच्छा है, एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटी फंड बहुत बढ़िया, डिफेंस फंड में आपने किया है एक, आपने यहां मतलब मैं कह सकता हूं आपने एक सेक्टोरल फंड ऐड किया है। महिंद्रा मिड कैप अच्छा है, बंधन स्मॉल कैप ठीक है, Canara small cap, Tata small cap. थोड़ा सा क्या है कि आपने ये तीन स्मॉल कैप फंड ले लिए हैं। मैं आपसे कहूंगा तीन के जगह में या एक करो या दो कर दो, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। जो आपका पैसा कम होगा ना, जिस मान लो आप टाटा स्मॉल कैप करोगे 1300 बच रहा है, आप 1300 इसी में ऐड करो। तो मैं यही कहूंगा कि इन तीनों के जगह पे ना सर, तीनों के जगह पे एक ही फंड ले लो यार, ज्यादा आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एक ही फंड रखो, चार पांच फंड रहेंगे, बहुत बढ़िया रहेगा। बाकी जो आईसीआईसीआई अपॉर्चुनिटी फंड आप ले रहे हो ना, इसके इसको हटा के आप यहां मिड कैप में ऐड करो, बाकी सब बहुत बढ़िया है। निपॉन मोमेंटम 50 फंड में एसआईपी का प्लान है तो क्या करना चाहिए? नहीं, इसमें आप ना कोशिश करना लमसम करो। मार्केट गिरने गिरने वाले टाइम मोमेंटम और ग्रोथ फंड को स्टॉप करके अमाउंट में अपने स्मॉल कैप में ऐड करना चाहता हूं। मार्केट गिरते समय स्मॉल कैप में और अमाउंट मत ऐड करो, यही कोशिश करेगा, बाकी कंटिन्यू करो। तो सो माय डियर फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आई होप समझ में आ गया होगा। और मुझे लगता है कि अगर आप लोग गलती करते हो तो प्लीज गलती नहीं करना, हमेशा समझना। कोई डाउट होगा व्हाट्सएप नंबर है मेरा, संपर्क कर सकते हैं। और यस, Telegram जरूर ज्वाइन कर लो, काफी इंफॉर्मेशन वहां लगातार मिल रही है। सो, बस इतना ही आज की वीडियो में। आशा करता हूं कि समझ में आई होगी बात, अगर आई होगी दिल से लिखना यस कि सर आ गई है। बाकी मिलते हैं कल इंपॉर्टेंट कुछ और टॉपिक के साथ। अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।